हेलो इंदौर Indore Talk के इस स्पेशल ऑडियो बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आज के इस ऑडियो बुलेटिन में हम जानेंगे कि किन चीजों पर प्रशासन द्वारा लगाया गया प्रतिबंध और किन चीजों में हमें दी जाएगी छूट। रविवार को पूरे इंदौर शहर में 24 घंटे के लिए रहेगा लॉकडाउन। इसमें सभी बाजार, कार्यालय, अनाज, सब्जी मंडी, फल मंडी और किराना की दुकानों को भी खुलने पर 24 घंटे के लिए पाबंदी रहेगी। इसी के साथ सभी रहवासी को घरों में ही रहना होगा। मॉर्निंग वॉक, गाड़ियों के बाहर निकलने जैसी सभी गतिविधियों पर भी प्रतिबंध होगा। इंदौर जिले में स्थित समस्त पिकनिक स्थल पाताल पानी, चोरल, शीतला माता फॉल, जाना पाव, कालाकुंड, कजलीगढ़, यशवंत सागर तालाब, तीनछा फॉल, मानपुर तालाब, सिरपुर तालाब, बिलावली तालाब, पिपलियापाला तालाब, बनेड़िया तालाब, गुलावट आदि सभी आने वाले समय में अग्रिम आदेशों तक रविवार के साथ साथ सप्ताह के अन्य दिनों में भी बंद रहेंगे। यानी इन सभी पिकनिक स्पॉट पर ना तो आप संडे को जा पाएंगे और ना ही वीक के किसी और दिन में। इंदौर जिले के समस्त नगरीय क्षेत्रों में जैसे कि सांवेर, देपालपुर, हातोद, बेटमा, राऊ, महू, मानपुर और गौतमपुरा में भी पूरे इंदौर शहर की तरह लॉकडाउन रहेगा तथा सभी रहवासी अपने घरों में ही रहेंगे। समस्त प्रकार के लोक परिवहन इस अवधि में प्रतिबंधित रहेंगे तथा साथ ही साथ नगर निगम सीमा क्षेत्र के अंदर लोहा मंडी, ट्रांसपोर्ट नगर, देवास नाका, औद्योगिक क्षेत्र में समस्त प्रकार की ट्रेडिंग आदि गतिविधियों पर तथा आवाजाही पर प्रतिबंध रहेगा। सभी प्रकार के सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक आदि एकत्रीकरण पूरी तरह से प्रतिबंधित होंगे। जिले के सभी पेट्रोल पंप पूरी तरह से बंद रहेंगे और इसीलिए अत्यावश्यक सेवाओं और आकस्मिकता हेतु सभी संस्थान और व्यक्ति शनिवार को पहले से ही अपने वाहनों में पेट्रोल और डीजल की पूर्ति करवा लें। अब बात करते हैं कुछ ऐसी गतिविधियों के बारे में जिन्हें रविवार को लगने वाले पूर्ण लॉकडाउन में भी प्रतिबंध से मुक्त रखा गया है। अति आवश्यक सेवाएं जैसे कि दवाई की दुकान, अस्पताल, दवाई की मैन्युफैक्चरिंग इकाइयां आदि यथावत रूप से जारी रहेंगी। इनसे संबंधित सभी व्यक्तियों को संस्थान में कार्यरत होने का पहचान पत्र अपने साथ रखना अनिवार्य होगा। पुलिस द्वारा जांच किए जाने पर एवं संतोषजनक नहीं पाए जाने पर इस आदेश के उल्लंघन होने पर पुलिस ऐसे व्यक्तियों को गिरफ्तार कर सकेगी।
आवश्यक विभाग जैसे नगर निगम, बिजली कंपनी के अधिकारी कर्मचारी, मीडिया कर्मी तथा अखबारों के हॉकर्स इन प्रतिबंधों से मुक्त रहेंगे। चिकित्सा सुविधाओं से जुड़े व्यक्ति जैसे कि डॉक्टर, पैरामेडिकल स्टाफ, अस्पतालों के लैब टेक्नीशियन, दवाई दुकानों के संचालक एवं उनका स्टाफ, अस्पताल के चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी इन प्रतिबंधों से मुक्त रहेंगे तथा अपने साथ उक्त संस्थानों में कार्यरत होने का प्रमाण पत्र रखेंगे। रविवार को दूध डेयरी से और घर घर तक दूध का वितरण सुबह सात से दस बजे तक किया जा सकेगा, पर रविवार को शाम को दूध वितरण पर प्रतिबंध रहेगा। फार्मा उत्पादक इकाइयाँ यथावत चालू रहकर जारी रखी जा सकेंगी, किंतु रविवार को दवाइयों से जुड़ी समस्त ट्रांसपोर्ट गतिविधियाँ प्रतिबंधित रहेंगी। पीथमपुर एवं देवास जाने वाले फार्मा कंपनी की बसों का आवागमन इन प्रतिबंधों से मुक्त रहेगा। इंदौर जिले की स्थित समस्त औद्योगिक इकाइयों में पूरे 24 घंटे की अवधि में अंदर से बाहर जाने पर एवं बाहर से अंदर आने पर पूरी तरह से प्रतिबंध रहेगा। ऐसी इकाइयाँ जो निरंतर प्रक्रियारत उद्योगों की श्रेणी में आती हैं, यानी कि जो 24 इंटू सेवन काम करती हैं, उनमें शनिवार को रात में आवश्यक कर्मचारियों को अंदर लिया जा सकता है तथा वे सोमवार की सुबह चार बजे तक ऐसी इकाइयों के अंदर रहकर काम कर सकते हैं। रविवार के पूरे 24 घंटे के लॉकडाउन अवधि में ऐसी सभी इकाइयाँ ना तो शिफ्ट चेंज कर पाएँगी और ना ही उन्हें अपने कर्मचारियों को अंदर से बाहर या बाहर से अंदर लाने की अनुमति होगी। घरेलू उड़ानों से आने जाने वाले यात्रियों के टिकट या बोर्डिंग पास दिखाए जाने पर आवागमन से छूट रहेगी। दवाई की दुकानों का उपयोग केवल आकस्मिक चिकित्सा आवश्यकताओं के तहत ही किया जा सकेगा। दवा खरीदने के नाम से अनावश्यक रूप से घूमते पाए जाने वाले एवं संतोषजनक जवाब नहीं दिए जाने पर पुलिस द्वारा कार्रवाई की जा सकेगी। विभिन्न अस्पतालों में भर्ती मरीजों के परिजन अस्पताल में भर्ती होने का प्रमाण दिखाए जाने पर अधिकतम दो लोगों को घर से अस्पताल तक जाने की अनुमति रहेगी तथा इस हेतु अस्पताल प्रबंधकों को निर्देशित किया जाता है कि वे भर्ती मरीजों के परिजन हेतु आवश्यक प्रमाणीकरण नाम से करके परिजनों को देंगे। आगामी आदेश तक हर व्यक्ति को हर रविवार प्रशासन द्वारा जारी किए गए इन दिशा निर्देशों का पालन करना अनिवार्य होगा। दिशा निर्देशों का उल्लंघन करने वाले हर व्यक्ति के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी।